जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त केबी और चलिए कल के प्रश्नों के रिवीजन के साथ में इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। तो पहला प्रश्न था कि जून 2021 में जो पहला विश्व टेस्ट चैंपियनशिप हुआ है, इसमें न्यूजीलैंड ने भारत को कितने विकेट से हरा दिया? तो न्यूजीलैंड ने आठ विकेट से हराया था, बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि जून 2021 में भारत के किस राज्य में विश्व का जो पहला आनुवांशिक रूप से संशोधित रबड़ है, इसके पौधे लगाए गए? तो ये लगाए गए हैं असम के गुवाहाटी में, यानी कि डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि जून 2021 में जारी सदी के परोपकारी व्यक्तियों की सूची में किसने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? तो शीर्ष स्थान मिला है जमशेद जी टाटा को, ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि जून 2021 में किस बैंक के द्वारा पे योर कॉन्टैक्ट सेवा को लॉन्च किया गया? तो इसे अभी लॉन्च किया है कोटक महिंद्रा बैंक ने, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि जून 2021 में किस देश ने इंटरनेशनल सोलर अलायंस के फ्रेमवर्क समझौते पर पंचानवेवें देश के रूप में हस्ताक्षर किया? तो ये समझौता किया है डेनमार्क ने, यानी कि सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि चीन की कंपनी वन प्लस ने किस क्रिकेटर को अपना ब्रांड एम्बेसडर बना दिया है? तो इसे बनाया, इन्होंने बनाया है जसप्रीत बुमराह को, ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि जून 2021 में किस देश ने ड्रोन को हवा में शूट करने के लिए लेजर वीपन सिस्टम का सफल परीक्षण किया? तो इसका परीक्षण किया है इजराइल ने, ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि किस केंद्रीय मंत्री के द्वारा भारतीय ओलंपिक टीम के लिए आधिकारिक थीम सॉन्ग को लॉन्च किया गया? तो इसे लॉन्च किया खेल मंत्री किरण रिजिजू ने, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस कब मनाया जाता है? तो ये हर साल होता है तेईस जून को, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि 100 मीटर के दौड़ को पूरा करने वाली दूसरी सबसे तेज महिला कौन बनी है? तो इनका नाम है सैली एन फ्रेजर प्राइज और ये है जमैका की, ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि माव्या सूदन किस राज्य या यूटी से भारत की पहली महिला फाइटर बनी है एयरफोर्स में? तो ये बनी है जम्मू और कश्मीर राज्य से, ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि टोक्यो ओलंपिक के लिए चुनी गई भारतीय पुरुष टीम के कप्तान कौन बने हैं? तो इनका नाम है यहाँ पर मनप्रीत सिंह। क्या नाम है? मनप्रीत सिंह नाम है, तो ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि भारत की जो शेफाली वर्मा है किस देश के खिलाफ टेस्ट मैच की दोनों पारियों में अर्धशतक लगाने वाली सबसे कम उम्र की क्रिकेटर बनी है? तो ये बन गई है इंग्लैंड के खिलाफ, ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि जून 2021 में इलाहाबाद हाईकोर्ट के नए कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसको नियुक्त किया गया? तो यहाँ पर नियुक्ति हुई है मुनीश्वर नाथ भंडारी की, ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि किस देश के पूर्व राष्ट्रपति बेनिग्नो अक्विनो का निधन हुआ है? तो ये थे फिलीपींस के, ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट।
अगला प्रश्न और आखिरी था कि किस राज्य ने सोलह लाख इक्यानवे हजार नौ सौ सड़सठ कोविड नाइन्टीन के टीके लगाकर वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज करवाया? तो ये राज्य है मध्य प्रदेश। ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा करेक्ट। वीडियो में हम लोग आगे बढ़ें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर अभी तक आप लोगों ने मुझे Unacademy के ऊपर फॉलो नहीं किया है तो नीचे आपको मेरी प्रोफाइल की लिंक मिलेगी, उसके ऊपर क्लिक करके वहां पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। डेली मेरी यहाँ पर दो क्लास होती है, एक क्लास आपकी 12 बजे होती है जिसमें आप लोगों को करंट अफेयर के वीडियो मिलेंगे, यानी कि करंट अफेयर का हम लोग रिवीजन कर रहे हैं इसमें। और शाम को साढ़े तीन बजे वाली जो क्लास होती है वह स्पेशली आपकी होती है ग्रुप डी एग्जाम के लिए। तो ग्रुप डी के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है उनको हम लोग इसमें डिस्कस करते हैं पूरे डिटेल में। और इसके अलावा जो करंट अफेयर आपके ग्रुप डी में पूछा जाता है सिर्फ उसी करंट अफेयर के प्रश्नों को भी हम लोग डिस्कस करते हैं। तो ये क्लास आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल है। इन क्लास की लिंक आपको पिन कमेंट में मिल जाएगी। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि Unacademy प्लेटफॉर्म के ऊपर हमारे देश में जितने भी कोर्स होते हैं उन सभी के प्लस सब्सक्रिप्शन मिल जाएंगे। तो अगर आपको इनमें से किसी भी कोर्स को परचेज करना है तो बस आप लोग Unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड करिए, अपना गोल वहां पर सेलेक्ट करिए और सब्सक्रिप्शन लेने के पहले आपको यूज करना है कोड KV10। इससे आपको 10% का डिस्काउंट देगी Unacademy. बाकी जो 10% का कैशबैक है, जितना पैसा आप पे करेंगे वह आपको मेरे द्वारा दिया जाएगा आपके सीधे अकाउंट में। तो इस ऑफर का आप लाभ उठा सकते हैं। 6 से 12 तक के कोर्स भी आपको मिल जाएंगे, तो उन कोर्स को भी आप लोग अगर चाहें तो अवेल कर सकते हैं। और हर संडे को आपका कॉम्बैट होता है जिसमें पार्टिसिपेट करके आप लोग फ्री कोर्सेज भी जीत सकते हैं। हर हफ्ते यहाँ पर नए कोर्स शुरू होते हैं और एक सब्सक्रिप्शन में आप जितने चाहें उतने कोर्स में इनरोल कर सकते हैं। सारे कोर्स आपके लिए यहाँ पर हो जाते हैं उस समय फ्री। चलिए अब हम लोग शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की। पहला प्रश्न है कि जून 2021 में दिल्ली खेल विश्वविद्यालय के पहले कुलपति के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो यहाँ पर नियुक्त किया गया है कर्णम मल्लेश्वरी को। किसे? कर्णम मल्लेश्वरी को। तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अब कर्णम मल्लेश्वरी कौन है? तो पहले तो आपको ये ध्यान रखना है कि भारोत्तोलन यानी कि वेट लिफ्टिंग की ये खिलाड़ी थी और 2000 में जो आपके सिडनी में ओलंपिक हुआ था उसमें इन्होंने कांस्य पदक जीता था। तो हमारे देश की पहली महिला हैं जिन्होंने ओलंपिक में आपके पदक जीता था। और आपको याद रखना है कि दिल्ली सरकार के द्वारा अभी इनको जो दिल्ली में पहला खेल विश्वविद्यालय होगा उसकी कुलपति के रूप में नियुक्त किया गया है। तो ये आपको याद रखना है। इनको वैसे खेल रत्न, अर्जुन पुरस्कार और जो हमारे यहाँ का पद्मश्री होता है उन सभी से सम्मानित किया जा चुका है। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में निर्भय सुपरसोनिक सबसोनिक क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया, तो इसकी मारक क्षमता कितनी है? तो इसकी जो मारक क्षमता है वो है 1500 किलोमीटर, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा करेक्ट। ध्यान आपको ये रखना है कि उड़ीसा में जो आपका बालासोर में इंटीग्रेटेड टेस्ट रेंज है वहां पर इसका परीक्षण किया गया और इसकी जो मारक क्षमता है वो 1500 किलोमीटर है। इसका विकास जो है वो डीआरडीओ के द्वारा किया गया था और इसकी खास बात यह है कि एक बार आप इसको फायर करिए तो कई सारे जो आपके लक्ष्य होते हैं उनको ये हिट कर सकती है। तो अभी इसका परीक्षण उड़ीसा राज्य में आपके किया गया है। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में किस बैंक ने Arogyam health care business loan योजना को लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है हमारे देश के सबसे बड़े बैंक यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। अब क्या है ये योजना, तो ध्यान रखिएगा, मान लेते हैं हमारे देश में कोई अस्पताल है या फिर कोई नर्सिंग होम है या फिर आपका कोई पैथोलॉजी लैब हो गया या फिर कोई ऐसा उद्यम जो कि आपके स्वास्थ्य सेवाओं से जुड़ा हुआ है, तो उनको यहाँ पर 10 सालों के लिए 100 करोड़ रुपए तक का ऋण दिया जाएगा। अब ऋण किस कैटेगरी में कितना मिलेगा, तो जैसे देखिए मेट्रो शहर है तो इसमें 100 करोड़ तक का ऋण होगा, टीयर वन में आपके 20 करोड़ तक का ऋण होगा, टीयर टू से 6 तक के जो शहर होंगे यहाँ पर 10 करोड़ तक का ऋण दिया जाएगा। इन सभी ऋण में अगर किसी भी व्यक्ति को 2 करोड़ तक का ऋण लेना है तो उसे कोई भी कोलैटरल देने की जरूरत नहीं है। तो ये शुरू किया है एसबीआई ने, जो कि हमारे देश का सबसे बड़ा बैंक है। एसबीआई की स्थापना 1 जुलाई 1955 को हुई थी। मुख्यालय आपको मुंबई में मिलेगा और इसके अध्यक्ष हैं दिनेश कुमार खारा। तो ध्यान रखिएगा, आरोग्यम जो योजना है वो एसबीआई ने अभी शुरू किया है। अगला प्रश्न है कि किस देश की कैली मैक्योन ने 100 मीटर बैक स्ट्रोक तैराकी का विश्व रिकॉर्ड तोड़ दिया है? तो ये है ऑस्ट्रेलिया देश की, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा करेक्ट। अब स्विमिंग के बारे में आप सभी को पता होगा, जिन्होंने किया होगा, कि इसमें आपके कई तरीके से स्विमिंग की जाती है। तो बैक स्ट्रोक स्विमिंग में जो 100 मीटर का रिकॉर्ड था वो अमेरिका के रेगन स्मिथ के नाम पर था। रेगन स्मिथ के द्वारा सत्तावन दशमलव सत्तावन सेकंड में यहाँ पर 100 मीटर के बैक स्ट्रोक स्विमिंग को पूरा किया गया था। लेकिन अब जो ऑस्ट्रेलिया के तैराक हैं केली मैक्योन, इन्होंने मात्र सत्तावन दशमलव चार पाँच सेकंड में इसको पूरा कर दिया है। तो इन्होंने इनका ये जो विश्व रिकॉर्ड था इसे तोड़ दिया है। तो ध्यान रखेंगे ये आपके ऑस्ट्रेलिया देश की खिलाड़ी हैं। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में किस एयरपोर्ट को एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल के द्वारा एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी में सम्मानित किया गया? तो ये पुरस्कार मिला है केरल के कोचीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट को, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा करेक्ट। अब अगर आपको याद हो तो हम लोगों ने फरवरी वाले करंट अफेयर में डिस्कस किया था कि एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल के द्वारा जो बेंगलुरु में कैंपागोड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है उसको वॉइस ऑफ कस्टमर की कैटेगरी में पुरस्कार मिला था। तो ये जो पुरस्कार है एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी की कैटेगरी में, ये अभी मिला है कोचीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट को। ध्यान रखिएगा कि यात्रियों की राय के आधार पर यह पुरस्कार दिया जाता है और पिछले जो 10 साल रहे हैं उनमें हमारे कोचीन को काफ़ी सारे पुरस्कार भी मिले हैं। एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल की बात करते हैं तो इसका मुख्यालय आपको मिलेगा कनाडा के मॉन्ट्रियल में। अच्छा, मॉन्ट्रियल की बात हुई है तो ध्यान रखिएगा international airport air transport association का मुख्यालय भी यहीं पर है। वाडा यानी कि वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी का भी मुख्यालय आपको यहीं पर मिलेगा। इसके अलावा इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन, इसका भी मुख्यालय आपको मिलेगा मॉन्ट्रियल में। तो काफ़ी सारे मुख्यालय आपको मॉन्ट्रियल में मिलेंगे। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2022 में जो नौवां एशियाई मंत्री स्तरीय ऊर्जा गोलमेज सम्मेलन होगा, इसका आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो इसका आयोजन होगा हमारे देश भारत में, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। अब ये गोलमेज सम्मेलन है क्या? तो ध्यान रखिएगा जो हमारे एशिया के विभिन्न देश हैं उनके ऊर्जा मंत्री इसमें शामिल होते हैं। तो 2022 में इसका आयोजन किया जाएगा, 22 में, और इससे पहले जो आठवां एडिशन हुआ था वो आपके यूएई में हुआ था। तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न नहीं है, बस थोड़ा सा याद रखिएगा कि हमारे देश में इसका आयोजन प्रस्तावित है। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में इफ्को ने किस देश में नैनो यूरिया प्लांट के लिए I N A E S व कोऑपरेटर के साथ में समझौता किया है? तो ये समझौता किया है अर्जेंटीना में स्थापना के लिए, यानी कि ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। अब ध्यान आपको क्या रखना है कि अर्जेंटीना में जो हमारे देश की इफ्को कंपनी है, यानी कि इंडियन फार्मर फर्टिलाइजर्स कोऑपरेटिव, इसके द्वारा nano urea liquid manufacturing plant की स्थापना की जाएगी, ये आपको याद रखना है। अर्जेंटीना की बात करें तो दक्षिण अमेरिका का देश है, ब्यूनस आयर्स में इसको इसकी राजधानी आपको मिलेगी। मुद्रा यहाँ की है पेसो और एल्बर्टो फर्नांडेज यहाँ के हैं राष्ट्रपति। तो इफ्को के द्वारा इसकी स्थापना की जाएगी। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में भारत सरकार ने मिजोरम स्वास्थ्य प्रणाली सुदृढ़ीकरण परियोजना के लिए किस बैंक के साथ में 32 मिलियन डॉलर के ऋण के लिए समझौता किया है? तो ये समझौता अभी हुआ है विश्व बैंक के साथ में, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। तो बस इतना याद रखिएगा कि जो मिजोरम राज्य है वहाँ की स्वास्थ्य सेवाओं को और बेहतर बनाने के लिए जो भी वहाँ के लोग हैं उनकी स्वास्थ्य सेवाओं तक पहुँच हो सके उसके लिए 32 मिलियन डॉलर के ऋण के लिए समझौता हुआ है विश्व बैंक के साथ में। ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। वर्ल्ड बैंक की बात हुई है तो 1944 में इसकी स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर आपको मिल जाएगा वाशिंगटन डीसी में। और याद रखिएगा कि डेविड मैल्पस इस समय इसके अध्यक्ष हैं जो कि आपके हैं अमेरिका के।
अगला प्रश्न है कि जून 2021 में किस केंद्रीय मंत्री के द्वारा टॉयकथॉन 2021 के ग्रैंड फिनाले का उद्घाटन किया गया? तो इसका जो उद्घाटन है वो अभी किया है स्मृति ईरानी ने। किसने? स्मृति ईरानी के द्वारा जो संजय धोत्रे हैं उनके साथ में मिलकर के इसका उद्घाटन किया गया। तो ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा करेक्ट। टैकथॉन 2021 के बारे में मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है कि यहाँ पर जो भी हमारे स्टार्टअप हैं, जो भी आपके स्टूडेंट हैं या जो भी टीचर हैं, उन सभी के द्वारा जो भी हमारे स्थानीय उत्पाद होते हैं या स्थानीय सामग्री होती हैं, उनका उपयोग करके खिलौने का निर्माण किया जाता है। तो उसी की यह एक प्रदर्शनी है और यहाँ पर जो विजेता होंगे उनको 50 लाख रुपए का इनाम दिया जाएगा। याद आपको ये रखना है कि सारे मंत्रालय हमारे इसी में लगे हुए हैं, यानी कि शिक्षा मंत्रालय हो गया, कपड़ा मंत्रालय हो गया, महिला और बाल विकास है, एमएसएमई है, वाणिज्य और उद्योग है, इसके अलावा सूचना और प्रसारण मंत्रालय है। तो इन सभी के द्वारा इसका आयोजन किया जा रहा है। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में किस राज्य की सरकार ने जनजातीय किसानों के लिए एग्रीकल्चरल डाइवर्सिफिकेशन स्कीम 2021 को लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च कर दिया है गुजरात राज्य की सरकार ने, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। अब ये योजना है कि आइए थोड़ा इसको हम लोग समझते हैं। देखिए, गुजरात राज्य की बात करते हैं तो यहाँ पर 14 जिले ऐसे हैं जहाँ पर आपको जनजातीय समुदाय के लोग मिलेंगे। तो जनजातीय समुदाय के हमारे जो भी किसान हैं उनकी संख्या 1.26 लाख है और इन सभी किसानों को योजना के अंतर्गत 45 किलोग्राम यूरिया दिया जाएगा, 50 किलोग्राम एनपीके दिया जाएगा और 50 किलोग्राम अमोनियम सल्फेट भी यहाँ पर दिया जाएगा। इसके अलावा जो हमारे विभिन्न प्रकार की सब्जियां होती हैं उनके बीज भी दिए जाएंगे, जिससे ये लोग इसका अच्छे से खेती कर सके। इसके अलावा सीएम के द्वारा जो गुजरात राज्य के आपके स्कूल हैं उनकी निगरानी के लिए कमांड एंड कंट्रोल सेंटर 2.0 को भी लॉन्च किया गया है। तो ध्यान रखिएगा, गुजरात की सरकार ने इसे शुरू किया है। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में भारत ने इंडो पैसिफिक रीजन के लिए किन देशों के साथ में ट्राइलेटरल पार्टनरशिप किया है? तो ये जो समझौता है वो अभी किया है भारत ने जापान और इटली के साथ में, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर हमारा बी हो जाएगा करेक्ट। तो बस आपको यही याद रखना है कि जो हमारा हिंद महासागर और प्रशांत महासागर का क्षेत्र है, यहाँ पर आपकी शांति व्यवस्था बनी रहे, जो भी हमारे इस रूट से ट्रांसपोर्ट वगैरह होते हैं जहाज़ों के, वे सभी यहाँ पर सुगमता के साथ में एक स्थान से दूसरे स्थान पर जा सके, उसी के लिए यहाँ पर ये जो ट्राइलेटरल पार्टनरशिप है वो जापान, इटली और भारत के बीच में हुआ है। तो बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में किस केंद्रीय मंत्री के द्वारा राष्ट्र राष्ट्र स्तरीय जान है तो जहान है अभियान को लॉन्च किया गया? तो इसे लॉन्च किया है हमारे अल्पसंख्यक मामलों के जो मंत्री हैं, नाम इनका है मुख्तार अंसार नकवी। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। तो जो भी हमारे ग्रामीण क्षेत्र हैं या जो भी हमारे सुदूर क्षेत्र हैं, वहाँ पर लोगों को कोविड 19 का जो टीका है उसके प्रति जागरूक करने के लिए इसकी शुरुआत की गई है। तो उत्तर प्रदेश के रामपुर से यहाँ पर केंद्रीय मंत्री मुख्तार अंसार नकवी के द्वारा इसकी शुरुआत की गई। तो आप लोगों ने भी अगर टीका नहीं लगवाया है तो टीका आप लोग लगवा सकते हैं। मेरे घर में सारे लोगों ने पहला डोज ले लिया है और बिल्कुल इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। बस थोड़ा सा आपको बुखार वगैरह होता है, उसके लिए आप कोई भी बुखार की एक सिंपल सी मेडिसिन शुरुआत के दो दिनों में ले सकते हैं। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में प्रकाशित पुस्तक इट्स ए वंडरफुल लाइफ, इसके लेखक कौन है? तो ये जो किताब है उसे लिखा है मशहूर लेखक रस्किन बॉन्ड ने। भारत, ब्रिटिश मूल के ये भारतीय लेखक हैं रस्किन बॉन्ड जी, और इन्हीं के द्वारा लिखी गई पुस्तक है इट्स ए वंडरफुल लाइफ। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है कि रस्किन बॉन्ड को हमारे देश की सरकार के द्वारा पद्म श्री और पद्म भूषण पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। तो इन्हीं के द्वारा लिखी गई पुस्तक है, नाम है इट्स ए वंडरफुल लाइफ। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में किस राज्य या यूटी की सरकार ने सीएम कोविड 19 परिवार आर्थिक सहायता योजना को लॉन्च किया है? तो इसे लॉन्च कर दिया है दिल्ली की सरकार ने, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। अब ये योजना है क्या? तो जैसा कि नाम से ही आप समझ सकते हैं कोविड 19 से जुड़ा हुआ है। तो इसके अंतर्गत जो भी हमारे परिवार कोविड 19 से प्रभावित हुए हैं उनको पचास हजार रुपये की वित्तीय सहायता यहाँ पर एक बार में दी जाएगी। और मान लेते हैं कि किसी भी घर में कमाने वाला कोई व्यक्ति था तो उस व्यक्ति के निधन के बाद में उनके परिवार को पच्चीस सौ रुपये की सहायता भी दी जाएगी। और ऐसे बच्चे जिन्होंने अपने माता-पिता को खो दिया है उनको भी 25 साल की एज तक पच्चीस सौ रुपये की सहायता यहाँ पर दिल्ली सरकार के द्वारा दी जाएगी। तो दिल्ली के सीएम हैं अरविंद केजरीवाल जी, और ध्यान रखिएगा यहाँ के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं उनका नाम है अनिल बैजल। तो ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में मैफी के क्रिएटर जॉन मैफी का निधन हो गया, तो मैफी आपका क्या है? तो मैफी आप सभी को पता होगा, अगर आपने थोड़ा बहुत भी कंप्यूटर यूज किया होगा तो ये हमारा एक एंटीवायरस सॉफ्टवेयर था। तो इसी के हमारे क्रिएटर थे जिनका नाम था जॉन मैफी। पिछले साल ये आपके कर चोरी के इल्जाम में गिरफ्तार हो गए थे और अभी इनका स्पेन की जेल में हो गया है निधन। तो याद रखिएगा नाम इनका था जॉन मैफी, और मैफी नाम का जो एंटीवायरस सॉफ्टवेयर था उसके निर्माणकर्ता थे आपके जॉन मैफी। तो इस तरीके से आज का हमारा जो प्रश्न है वो समाप्त होता है। अब आइए कल के प्रश्नों का उत्तर हम लोग जान लेते हैं। पहला प्रश्न था कि नासा के नए प्रशासक कौन बने हैं, तो इनका नाम क्या है? इनका नाम है बिल नेल्सन। जिम ब्रिडेनस्टीन का इन्होंने स्थान लिया है और नाम इनका है बिल नेल्सन। अगला प्रश्न था कि चीन के मंगल ग्रह के लिए जो मिशन और रोवर है उसका नाम क्या होगा? तो इस मिशन का नाम था तियान वेन वन और जो यहाँ पर रोवर था उसका नाम था जुरोंग, जिसका मतलब होता है अग्नि का देवता।
अगला प्रश्न था कि नासा का जो मंगल ग्रह के लिए हेलीकॉप्टर लॉन्च किया गया था इसका नाम क्या था? तो ध्यान आपको क्या रखना है कि जो रोवर था उसका नाम था परसेवरेंस और जो यहाँ पर हेलीकॉप्टर भेजा गया है उसका नाम है इंजेन्यूटी। क्या नाम है? इंजेन्यूटी। अगला प्रश्न था कि नासा और इसरो का जो संयुक्त मिशन है इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है निसार, यानी कि NASA ISRO synthetic aperture radar. तो फुल फॉर्म भी याद रखेंगे, हो सकता है परीक्षा में आपसे फुल फॉर्म इसका पूछ लिया जाए। और आखिरी प्रश्न था कि भारत देश का राष्ट्रीय विरासत पशु कौन सा है? तो ये हमारा हाथी है, जिसको 2010 में यहाँ पर दर्जा दिया गया था। आज के वीडियो से आपके लिए प्रश्न है कि व्हिटले पुरस्कार 2021 किसने जीता? दूसरा प्रश्न है कि टेम्पल्टन पुरस्कार 2021 किसे मिला है? तीसरा प्रश्न है कि हिंदी भाषा में जो साहित्य अकादमी पुरस्कार है 2021 वाला, ये किसको मिला है? और चौथा प्रश्न है कि अंग्रेजी भाषा में 2021 में साहित्य अकादमी पुरस्कार किसे मिला है? तो इन प्रश्नों के उत्तर आपको नीचे कमेंट सेक्शन में देने हैं। बाकी अगर आपको किसी प्रश्न में कोई डाउट वगैरह होता है तो वह भी आप मुझसे डायरेक्टली यहाँ पर कमेंट करके या फिर मेरे व्हाट्सएप पर पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा कि आपके डाउट को यहाँ पर दूर कर सकूँ। वीडियो को समय देने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।